सुप्रभात बच्चों, आज हम लोग कक्षा छः की हिंदी व्याकरण की पढ़ाई करेंगे। बच्चों, हिंदी व्याकरण में हमारा पहला पाठ है भाषा, बोली, लिपि और व्याकरण। सबसे पहले इस पाठ को पढ़ने से पहले हम जानेंगे भाषा। भाषा क्या है? सभी प्राणी अपनी बात समझाने के लिए कुछ ध्वनि का प्रयोग करते हैं। ये ध्वनियाँ सांकेतिक, मौखिक व लिखित होती हैं। पशु पक्षी भी अलग अलग ध्वनि निकालकर अपने मन की बात प्रकट करते हैं, लेकिन उसे भाषा नहीं कहते हैं। भाषा केवल मनुष्य बोलते हैं। इसलिए बच्चों, सबसे पहले इस पाठ में हम जानेंगे भाषा क्या है। प्यारे बच्चों, इधर ध्यान दीजिए आप, मैंने यहाँ पे लिखा है भाषा क्या है। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर अथवा लिखकर अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। पुनः बच्चों फिर से देखिए, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य बोलकर अथवा लिखकर अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। इसके बाद बच्चों हम इस चीज़ को समझेंगे भाषा के कितने रूप होते हैं या भाषा कितने प्रकार की होती है। मुख्य रूप से भाषा दो प्रकार की होती है, बोलकर और लिखकर। बोलकर मौखिक भाषा, लिखकर लिखित भाषा। बच्चों, हम इसको इस प्रकार से भी समझेंगे। मौखिक भाषा, जब मनुष्य अपने भावों और विचारों को बोलकर प्रकट करता है तो वह भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। जैसे कि बच्चों, अभी मैं बोलकर आपको इस पाठ को समझा रही हूँ और आप सुनकर इसको समझ रहे हैं, तो इसे क्या कहते हैं? मौखिक भाषा। लिखित भाषा, जब मनुष्य अपने भावों और विचारों को लिखित रूप में प्रकट करता है तो वह भाषा का लिखित रूप कहलाता है। जैसे कि कक्षा में जब हम श्याम पट में या ब्लैक बोर्ड पे लिखकर आपको समझाते हैं और आप अपनी पुस्तिका में लिखकर उसको समझते हैं तो उसे भाषा का लिखित रूप कहते हैं। इसके बाद बच्चों हम समझेंगे बोली। बोली क्या है? बोली एक विशेष क्षेत्र या स्थान की भाषा है। बोली का कोई लिखित रूप नहीं होता है।
जिस प्रकार से बच्चों अलग-अलग क्षेत्र होते हैं, उसी प्रकार से वहाँ पे बोली जाने वाली भाषा भी अलग-अलग प्रकार की होती है। जैसे कि गुजरात में गुजराती भाषा बोली जाती है, पंजाब में पंजाबी भाषा और महाराष्ट्र में मराठी भाषा बोली जाती है। इसके बाद बच्चों हम समझेंगे बोली और भाषा में क्या अंतर है। बोली और भाषा में तीन मुख्य अंतर होते हैं। पहला, बोली एक विशेष क्षेत्र तक सीमित होती है, जबकि भाषा का रूप विस्तृत होता है। दूसरा, बोली का रूप मौखिक होता है, जबकि भाषा का रूप लिखित होता है। तीसरा, बोली सिर्फ बोलने के लिए होती है और समझने के लिए, जबकि भाषा से साहित्य की रचना होती है। बोली की कोई साहित्य रचना नहीं होती है। बच्चों, इस पाठ में हमने क्या-क्या पढ़ा? भाषा क्या है, भाषा के कितने रूप हैं, भाषा के दो रूप हैं, रूप होते हैं मौखिक भाषा और लिखित भाषा। इसको हमने विस्तृत में जाना, मौखिक भाषा को और लिखित भाषा को। इसके बाद हमने बोली क्या होती है उसके बारे में समझा और बोली और भाषा में क्या क्या अंतर है इसको हमने जाना। बच्चों, इस पाठ का ये पहला भाग था जिसमें हमने इतना पढ़ा है। आप लोग से मेरा निवेदन है कि अपने घर में जो भी आपके पास रफ कॉपी है या पुरानी कॉपियां हैं, नोटबुक है, उसमें इस चीज़ को आप उतारिएगा और अभ्यास कीजिएगा। इसी पाठ के दूसरे भाग में हम पढ़ेंगे लिपि और व्याकरण। आज के लिए बच्चों इतना ही काफ़ी है। आशा करती हूँ जितना भी मैंने पढ़ाया है आप इसका अभ्यास ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।